एक हाई स्पीड एक्सीडेंट में ऐसा हो सकता है अगर Airbag ना हो, चाहे ड्राइवर ने अपनी सीट बेल्ट लगाई भी हुई हो। 100 मिली सेकेंड के अंदर बिना शरीर को नुकसान पहुँचाए ह्यूमन बॉडी को एक हाई स्पीड से रेस्ट पर लेकर आना एक बड़ा इंजीनियरिंग चैलेंज है। चलिए Airbag इन्फ्लेशन के मैकेनिज्म को समझकर इस लाइफ सेविंग टेक्नोलॉजी के बारे में जानते हैं। और मजेदार यह है कि ये एक केमिकल एक्सप्लोजन की वजह से होता है। सीट बेल्ट का काम ह्यूमन बॉडी के मूवमेंट को रोकना होता है, लेकिन एक्सीडेंट के दौरान इन सीट बेल्ट्स की वजह से आपके चेस्ट एरिया पर बहुत ज्यादा फोर्स लग सकता है, जिसकी वजह से इंटरनल ऑर्गन इंजरी हो सकती है। चेस्ट पर इतना ज्यादा फोर्स ना लगे, इसके लिए मॉडर्न सीट बेल्ट्स एक टॉर्शन बार की मदद से सीट बेल्ट को थोड़ा सा रिलीज करती हैं। इस एक्शन की वजह से अपर बॉडी थोड़ा आगे की तरफ मूव करती है, लेकिन जब torsion bar seat belt release कर चुकी होती है तो अपर बॉडी का मूवमेंट रुक जाता है। ध्यान दीजिए कि सीट बेल्ट आपकी अपर बॉडी के मोशन को रोकती है, इसमें आपकी गर्दन और आपका सिर इंक्लूड नहीं होते हैं। जब गर्दन और सिर नहीं रुके होते हैं तो आप सोच सकते हैं कि क्या होगा। एक हाई स्पीड एक्सीडेंट में आपका सिर एक पेंडुलम की तरह मूव करेगा। सीट बेल्ट के साथ भी ये एक बहुत बड़ी तबाही हो सकती है। इसीलिए इंजीनियर्स ने एयर बैग्स का आइडिया दिया। एयर बैग्स में कुशनिंग इफेक्ट होता है और साथ ही साथ वे आपको डैशबोर्ड पर टकराने से भी रोकते हैं। कंप्रेस्ड एयर अरेंजमेंट को यूज करके एयर बैग्स को इन्फ्लेट करने का जो पहला अटेम्प्ट किया गया था वो फेल हो गया था। इस डिजाइन में दो दिक्कतें थीं। पहली, जो स्प्रिंग थी वो ठीक से क्रैश का अंदाजा नहीं लगा पा रही थी, और दूसरी, कंप्रेस्ड हवा Airbag को इतनी जल्दी भर नहीं पा रही थी कि क्रैश की वजह से होने वाले डैमेज को रोका जा सके। इस वजह से इन्हें कमर्शियली इस्तेमाल नहीं किया गया था। जॉयसन सेफ्टी सिस्टम के फाउंडर मिस्टर एलन के ब्रीड ने इन इश्यूज को सॉल्व करने के लिए कुछ बेहतरीन इन्वेंशंस किए। सबसे पहले उन्होंने बॉल इन ट्यूब सेंसर को यूज करके सेंसर की एक्यूरेसी को बेहतर बनाया। इस सेंसर में एक मैग्नेट की मदद से स्टील बॉल को उसकी पोजीशन में होल्ड करके रखा जाता है। जब कोई टकराव होता है तो कार बहुत तेजी से डी एक्सेलरेट होती है, पर इनर्शिया की वजह से बॉल मैग्नेट से अलग हो जाती है। बॉल सर्किट को बंद करने के लिए आगे की तरफ मूव करती है और इन्फ्लेटर को एक सिग्नल भेजती है। उनका दूसरा और सबसे बड़ा योगदान कंप्रेस्ड एयर की जगह केमिकल एक्सप्लोजिव यूज करने का था। इस पर्पस के लिए मिस्टर ब्रीड ने सोडियम एजाइड नाम के केमिकल का इस्तेमाल किया। सोडियम एजाइड की स्पेशलिटी ये थी कि अगर इस सॉलिड केमिकल को 300 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा के टेम्परेचर पर ट्रिगर किया जाए तो ये बहुत तेजी से तुरंत गैस में कन्वर्ट हो जाता है। 50 ग्राम सोडियम एजाइड लगभग 70 लीटर नाइट्रोजन जनरेट करता है। इस केमिकल को स्टीयरिंग व्हील के एयर टाइट सिलेंडर के अंदर भरा जाता है।
बॉल सेंसर द्वारा भेजा गया इलेक्ट्रिकल सिग्नल पायरोटेक्निक डिवाइस से पास होता है। ये एक पतला सा रेजिस्टेंस वायर होता है। जब इसमें करंट पास होता है तो ये 300 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर जनरेट करता है, जिसकी वजह से सोडियम एजाइड एक्सप्लोड होता है और बहुत तेज़ी से नाइट्रोजन गैस जनरेट होती है। ये 30 मिली सेकेंड के अंदर बैग को इन्फ्लेट कर देती है। इन दो ब्रेक थ्रूज की वजह से कमर्शियल तौर पर एयर बैग्स को इस्तेमाल किया जा सका। ब्रीट कॉरपोरेशन की इस पेटेंटेड डिज़ाइन को उन्नीस सौ अट्ठानवे में क्राइसलर द्वारा उनके डॉज डेटोना मॉडल कार्स में रिलीज़ किया गया था। ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ और बाकी सभी कार मैन्युफैक्चरर्स ने भी इस तरह की Airbag टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करनी शुरू कर दी। लेकिन इस डिज़ाइन में भी दो बड़े ड्रॉबैक्स थे। पहला, एक्सप्लोजन के बाद प्रोड्यूस होने वाली गैस टॉक्सिक थी। एग्जॉस्ट के सोडियम मेटल की वजह से यह दिक्कत होती थी। साइंटिस्ट्स ने पोटेशियम नाइट्रेट और सिलिकॉन डाइऑक्साइड ऐड करके इस इशू को सॉल्व कर दिया। क्या आपको फ़ेमस टकाता 67 मिलियन Airbag वाला रिकॉल इंसिडेंट याद है? ये इंसिडेंट सोडियम एजाइड की एक खराब प्रॉपर्टी की वजह से हुआ था। यह आसानी से मॉइस्चर को अब्जॉर्ब कर लेता है। अगर डिज़ाइन या मैन्युफैक्चरिंग के दौरान कोई लीकेज होता है तो सोडियम एजाइड मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है। मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने के बाद जब इसे ट्रिगर किया जाएगा तो इस केमिकल में वायलेंट एक्सप्लोजन होंगे, जिसकी वजह से Airbag फट जाएगा और श्रैपनल बम के छोटे टुकड़े पैसेंजर्स तक पहुँच जाएँगे। टकाता के एयरबैग्स के साथ यही हुआ था। आखिरकार कंपनी बैंकरप्ट हो गई थी। इस तरह के अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट से बचने के लिए एक ड्राइंग एजेंट ऐड करना मददगार हो सकता है। साथ ही Airbag जैसे कंपोनेंट्स के लिए बहुत ही स्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल मेजर्स की भी ज़रूरत होती है। आजकल गैस जनरेटर के तौर पर सोडियम एजाइड को ग्वानिडीन नाइट्रेट के साथ रिप्लेस कर दिया गया है। ये सोडियम एजाइड के मुकाबले कम टॉक्सिक और एक्सप्लोसिव है। ये मॉइस्चर सेंसिटिव भी नहीं है। अब हमें एक्सप्लोजन और हार्मफुल गैसेस के बारे में फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इन दो डिज़ाइन चेंजेस के बाद भी इलेक्ट्रोमैकेनिकल सेंसर बेस्ड एयरबैग्स में एक और इश्यू था। एक गड्ढे में गिरने पर भी ये कभी-कभी एक्टिवेट हो जाते थे। इसकी वजह इलेक्ट्रिकल स्विचेस डीसेलरेशन के रेट के बारे में जानकारी नहीं देते थे, जो कि ये पता लगाने के लिए ज़रूरी होता है कि क्रैश कितना सीवियर था। इसका मतलब ये है कि ये एक गड्ढे और क्रैश के बीच फ़र्क ही नहीं समझ सकता था। इसीलिए क्रैश को सही तरीके से डिटेक्ट कर पाने के लिए आजकल एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट वाले मेम्स सेंसर का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक कैपेसिटेंस बेस्ड मेथड है, जिसमें ये आसानी से पता लगाया जा सकता है कि क्रैश कितना सीवियर था।
ECU wheel speed sensor, gyroscopes, brake pressure sensors और सीट ऑक्यूपेंसी सेंसर से भी इनपुट लेता है। एल्गोरिदम ये निर्धारित करता है कि गैस जनरेटर को कब ट्रिगर करना है और क्रैश की सिवियरिटी पर डिपेंड करते हुए Airbag को कितना इन्फ्लेट करना है। इग्नाइटर 2 मिली सेकेंड में एक्सप्लोजिव को जला देता है और 20 से 30 मिली सेकेंड में बैग को फिल कर देता है। Airbag 100 मिली सेकेंड के लिए पूरी तरह से खुला रहता है। अब Airbag आपको कुशन करने के लिए रेडी है। Airbag इंपैक्ट फोर्स को बड़े एरिया में फैला देता है। ये न सिर्फ इन्फ्लेट होता है, बल्कि इंपैक्ट के दौरान आपको स्लो करने के लिए डिफ्लेट भी होता है। डिफ्लेट होते समय ये ट्रैवल करने के लिए थोड़ा ज्यादा टाइम देता है। आप Airbag में दो वेंट होल्स देख सकते हैं। इन वेंट से हवा बाहर निकलती है और आपकी बॉडी को स्लो डाउन करने के लिए Airbag डिफ्लेट हो जाता है। क्या आपको पता है कि अगर आपने सीट बेल्ट ना पहनी हो तो कुछ कार मॉडल्स में Airbag क्यों नहीं काम करेगा? Airbag इन्फ्लेशन की स्पीड बहुत ज्यादा होती है, लगभग 320 किलोमीटर पर आवर। इस इन्फ्लेशन के दौरान अगर आप Airbag को हिट करते हैं तो ये ज्यादा जानलेवा हो सकता है। तो आप सीट बेल्ट पहनना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि ये खूबसूरत Airbag टेक्नोलॉजी काम कर सके। जाने से पहले Lesics टीम का सदस्य बनना मत भूलिएगा। आपसे फिर मिलते हैं। Thank you.